आज मुलाइमसी आदवजी का नीधन हो गया है मुलाइमसी आदवजी उनका जाना देश के लिए एक बहुत बड़ी ख्षती है मुलाइमसी आदवजी के साथ बेरा नाता बड़ा विशेश प्रकार का रहा है जब हम दोनों मुख्यमंत्री के रूप में मिला करते थे बेबी और मैं भी दोनों के प्रती एक अपनत्व का भाव अनुभव करते थे और 2014 में जब भारतिये जनता पार्टी ने 14 के चुनाव के लिए मुझे प्रधान मंत्री पद के लिए आशिरवाद दिये तो मैंने विपक्ष में भी जो लोग थे जिनसे मेरा पहले से परिचश था ऐसे कुछ महानुभावों को जो देश के वरिष्ट राजनेता थे राजनीती ग्रूप से हमारे विरोधी थे लेकिन उन सब को फोन करके आशिरवाद लेने का मैंने एक उपरकम किया था और मुझे आद है उस दिन मुलाहिम सीन जी का वो आशिरवाद कुछ सला के दो शब्द वो आज भी मेरी अमानत है और मुलाहिम सींग जी के विशेश्ता रही कि 2013 में मुझे उन्होंने जो आशिरवाद दिया था उसमें कभी भी उतार चड़ाव नहीं आने दिया घोर राजनिती की विरोधी बाते के बीच भी जब 2019 में पार्लामेंट का आकरी सत्र था पिछली लोकसभा का और सौंसद के अंदर मुलायम सिंग जी जैसे बरिष्ट नेता उन्होंने खड़े होकर के पार्लामेंट में जो बात बताई थी वो इस देश के किसी भी राजनिती कार करता के जीवन में बहुत बड़ा आशिरवाद होता है उन्होंने सौंसद में खड़े होकर के कहा था कोई लाग लगबेगेट के बिना कहा था राजनितीक आटा पाटा के खेल के बिना कहा था उन्होंने कहा था मोदी जी सबको साथ लेकर के चलते हैं और इसलिए मुर्जे पक्का विश्वास है कि वो 2019 में फिर से चुनकर के देश के प्रधान मंत्री बनेंगे कितना बड़ा दिल होगा जो मुझे जब तक जिवित रहे जब भी मोका मिला उनके आशिरवाद मिलते रहे मैं आज आदर्निय मुलाइम सिंजी को भाव बिनीस्तर धान्जली देता हूँ मैं इश्वर से प्रासरा करता हूँ को उनके परिवार उनके समर्थकों को ये दूख सहने की शक्ति दे